डियर व्यूअर्स, हमारे दृष्टि PCS channel पर अब से हर रोज शाम 6 बजे राज्य विशेष करंट अफेयर्स देखना न भूलें। धन्यवाद।
नमस्कार, drishti IAS के today's GK programme में आपका स्वागत है। शुरुआत करते हैं पिछले सेशन के रिकैप से। पहला प्रश्न था, नाभिकीय संलयन के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। 1. इसमें भारी आइसोटोप अलग हो जाते हैं। 2. संलयन अभिक्रियाएं प्लाज्मा नामक पदार्थ की अवस्था में होती हैं। उपरोक्त में से कौन सा यहाँ से कथन सही है या फिर है? इसका सही जवाब था केवल 2। अगला प्रश्न था, निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। 1. मौद्रिक नीति रिपोर्ट RBI की मौद्रिक नीति समिति यानी MPC द्वारा प्रकाशित की जाती है। 2. मौद्रिक नीति समिति RBI अधिनियम 1934 के तहत एक वैधानिक और संस्थागत ढांचा है। 3. मुद्रास्फीति लक्ष्य को RBI द्वारा वार्षिक आधार पर निर्धारित किया जाता है। उपरोक्त में से कौन सा यहाँ से कथन सही है या फिर है? इसका सही जवाब था केवल 1 और 2। अगला प्रश्न था, निम्नलिखित में से कौन से मामले जनप्रतिनिधित्व अधिनियम 1951 द्वारा निपटाए जाते हैं? 1. लोकसभा में सीटों का आवंटन। 2. उपचुनाव। 3. चुनावी विवाद। 4. राजनीतिक दलों का पंजीकरण। नीचे दिए गए कूट का प्रयोग कर सही उत्तर चुनिए। इसका सही जवाब था केवल 2, 3 और 4। अगला प्रश्न था, निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। 1. संविधान में एक साल में 3 निश्चित संसदीय सत्रों का प्रावधान है। 2. संविधान के अनुच्छेद 85 में संसदीय सत्र को आहूत करने का प्रावधान किया गया है। 3. संसद के किसी सत्र को बुलाने की शक्ति सरकार के पास है। उपरोक्त में से कौन सा यहाँ से कथन सही है या फिर है? इसका सही जवाब था केवल 2 और 3। अगला प्रश्न था, अटल टनल के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। 1. यह हिमाचल प्रदेश में मनाली को लाहौल और स्पीति से जोड़ता है। 2. यह दुनिया का सबसे लंबा हाईवे टनल है। 3. इस सुरंग को हिमालय की धौलाधार रेंज में बनाया गया है। उपरोक्त में से कौन सा यहाँ से कथन सही है या फिर है? इसका सही जवाब था केवल 1 और 2। अगला प्रश्न था, भूचुंबकीय तूफान यानी जियो मैग्नेटिक स्टॉर्म के संबंध में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। 1. ये सनस्पॉट से जुड़ी चुंबकीय ऊर्जा के निकालने के दौरान होते हैं। 2. ये चुंबकीय प्लाज्मा है जो सौर सतह से बहुत तेज गति से निकलते हैं। उपरोक्त में से कौन सा यहाँ से कथन सही है या फिर है? इसका सही जवाब था दोनों 1 और 2।
अगला प्रश्न था, केंद्रीय उपभोक्ता संरक्षण प्राधिकरण यानी CCPA के संबंध में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। 1. इसमें एक मुख्य आयुक्त और 10 अन्य आयुक्त होते हैं। 2. केंद्रीय प्राधिकरण का मुख्यालय मुंबई महाराष्ट्र में स्थित है। उपरोक्त में से कौन सा यहाँ से कथन सही है या फिर है? इसका सही जवाब था ना तो 1 और ना ही 2। अगला प्रश्न था, डोर्नियर विमान के संबंध में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। 1. यह 2 इंजन वाला बहुउद्देशीय विमान है। 2. यह इजरायली कंपनी से लाइसेंस के तहत हिंदुस्तान एरोनॉटिक्स लिमिटेड द्वारा निर्मित है। उपरोक्त में से कौन सा यहाँ से कथन सही है या फिर है? इसका सही जवाब था केवल 1। अगला प्रश्न था, निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। 1. मतभेद होने की स्थिति में राज्यपाल और राज्य सरकार को सार्वजनिक रूप से बात करनी चाहिए। 2. राज्यपाल का कार्यकाल 5 वर्ष का होता है। वह राष्ट्रपति के प्रसाद पर्यंत ही अपने पद पर बना रह सकता है। उपरोक्त में से कौन सा यहाँ से कथन सही है या फिर है? इसका सही जवाब था केवल 2। अंतिम प्रश्न था, आत्महत्या पर NCRB के आंकड़ों के संबंध में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। 1. 2020 में बेरोजगारी की वजह से कर्नाटक में सबसे ज्यादा लोगों यानी 720 ने आत्महत्या की है। 2. 2020 में दिवालियेपन या कर्ज के कारण आत्महत्या करने वालों में महाराष्ट्र सबसे ऊपर है। उपरोक्त में से कौन सा यहाँ से कथन सही है या फिर है? इसका सही जवाब था दोनों 1 और 2। शुरुआत करते हैं आज के सेशन की। सबसे पहले देखेंगे अभ्यास प्रश्न। काजीरंगा राष्ट्रीय उद्यान के संबंध में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। 1. यह ब्रह्मपुत्र वैली के बाढ़ का मैदान यानी फ्लड प्लेन का सबसे बड़ा अविभाजित और प्रतिनिधि क्षेत्र है। 2. इसे 2007 में टाइगर रिजर्व घोषित किया गया था। 3. यह यूनेस्को की विश्व धरोहर स्थल के रूप में सूचीबद्ध है। उपरोक्त में से कौन सा यहाँ से कथन सही है या फिर है? केवल 1 और 2, केवल 2, केवल 2 और 3 या फिर 1, 2 और 3। इसका सही जवाब है ऑप्शन डी 1, 2 और 3, यानी सभी कथन सही हैं। हाल ही में शोधकर्ताओं ने पाया कि काजीरंगा में मार्च, अप्रैल और मई के प्री मॉनसून सीजन के दौरान कार्बन डाइऑक्साइड की सबसे अधिक मात्रा अवशोषित की गई। मॉनसून के दौरान बादलों की वजह से पेड़ों में प्रकाश संश्लेषण की क्रिया कम होने लगी थी, इसलिए कार्बन डाइऑक्साइड को अवशोषित करने की वनों की क्षमता भी कम हो जाती है। मॉनसून के बाद और सर्दियों के महीने के दौरान स्थिति समान रहती है, जिससे वन एक शुद्ध कार्बन उत्सर्जक यानी नेट कार्बन एमिटर बन जाते हैं। काजीरंगा राष्ट्रीय उद्यान असम राज्य में अवस्थित है। यह ब्रह्मपुत्र घाटी के बाढ़ का मैदान यानी फ्लड प्लेन का सबसे बड़ा अविभाजित और प्रतिनिधि क्षेत्र है। अतः कथन 1 सही है। इसे 1974 में राष्ट्रीय पार्क का दर्जा मिला था।
2007 में इसे टाइगर रिजर्व घोषित किया गया था। इसका कुल बाघ आरक्षित क्षेत्र 1030 वर्ग किलोमीटर है, इसलिए कथन 2 सही है। काजीरंगा राष्ट्रीय उद्यान को 1985 में यूनेस्को का विश्व धरोहर स्थल घोषित किया गया था, इसलिए कथन 3 सही है। इसे बर्ड लाइफ इंटरनेशनल द्वारा एक महत्वपूर्ण पक्षी क्षेत्र के रूप में भी मान्यता प्राप्त है। तो इस तरह इस प्रश्न का सही जवाब है ऑप्शन डी 1, 2 और 3।
हमारे वीडियो अंग्रेजी में देखने के लिए फॉलो करें हमारा ही दूसरा YouTube channel Drishti IAS English.
आज के सेशन का पहला प्रश्न है, संविधान का कौन सा अनुच्छेद धर्म को अबाध रूप से मानने, आचरण और प्रचार करने की स्वतंत्रता देता है? अनुच्छेद 25(2), अनुच्छेद 26(1), अनुच्छेद 25(1) या फिर अनुच्छेद 27(1)। इसका सही जवाब है ऑप्शन सी अनुच्छेद 25(1)। कर्नाटक उच्च न्यायालय की 3 जजों की पीठ ने हाल ही में कॉलेज परिसर में मुस्लिम छात्राओं द्वारा hijab पहनने पर प्रतिबंध लगाने वाली याचिकाओं पर अपनी आगे की सुनवाई स्थगित कर दी है। संविधान का अनुच्छेद 25(1) धर्म को अबाध रूप से मानने, आचरण और प्रचार करने की गारंटी देता है। यह ऐसा अधिकार है जो एक तरह से नकारात्मक स्वतंत्रता की गारंटी देता है। इसका तात्पर्य यह हुआ कि राज्य यह सुनिश्चित करेगा कि इस स्वतंत्रता का प्रयोग करने में कोई हस्तक्षेप या बाधा ना हो। हालांकि सभी मौलिक अधिकारों की तरह राज्य उन अधिकारों को प्रतिबंधित भी कर सकता है जो सार्वजनिक व्यवस्था, शालीनता, नैतिकता, स्वास्थ्य और राज्य के अन्य हितों के खिलाफ जाते हों। तो इस तरह इस प्रश्न का सही जवाब है ऑप्शन सी अनुच्छेद 25(1)। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। 1. Nirbhaya Fund Framework महिलाओं की सेफ्टी और सिक्योरिटी के लिए एक नॉन लैप्सेबल कॉर्पस फंड प्रदान करता है। 2. इस फंड का प्रशासन वित्त मंत्रालय के आर्थिक मामलों के विभाग द्वारा किया जाता है। उपरोक्त में से कौन सा यहाँ से कथन सही है या फिर है? केवल एक, केवल दो, दोनों 1 और 2, या फिर ना तो एक और ना ही दो। इसका सही जवाब है ऑप्शन सी दोनों 1 और 2, यानी दोनों कथन सही हैं। हाल ही में दिल्ली सरकार ने केंद्र से निर्भया फंड से 11 करोड़ रुपए से अधिक का दान देने का अनुरोध किया है। Nirbhaya Fund Framework महिलाओं की सेफ्टी और सिक्योरिटी के लिए एक नॉन लैप्सेबल कॉर्पस फंड प्रदान करता है। अतः कथन 1 सही है। कई अन्य संबंधित मंत्रालयों के अलावा महिला और बाल विकास मंत्रालय को इस फंड की संरचना, इसके दायरे और आवेदन के विवरण पर काम करने के लिए अधिकृत किया गया है। इस फंड का प्रशासन वित्त मंत्रालय के आर्थिक मामलों के विभाग द्वारा किया जाता है। अतः कथन 2 भी सही है। तो इस तरह इस प्रश्न का सही जवाब है ऑप्शन सी दोनों 1 और 2।
अगला प्रश्न है, स्माइल योजना यानी SMILE Scheme के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। 1. भिखारियों और बेघरों के लिए मौजूदा योजनाओं के विलय के बाद यह एक नई योजना है। 2. अनुच्छेद 39 सभी नागरिकों को आजीविका के पर्याप्त साधन का अधिकार देता है। उपरोक्त में से कौन सा यहाँ से कथन सही है या फिर है? केवल एक, केवल दो, दोनों एक और दो, या फिर ना तो एक और ना ही दो। इसका सही जवाब है ऑप्शन बी, केवल दो। केंद्र सरकार एक अम्ब्रेला योजना के तहत ट्रांसजेंडर व्यक्तियों को मुख्य धारा में लाने के लिए रोड मैप तैयार कर रही है। इस योजना का नाम है स्माइल योजना यानी SMILE Scheme. स्माइल का पूरा नाम है support for marginalised individuals for livelihood and enterprise. यह योजना भिखारियों और ट्रांसजेंडर व्यक्तियों के लिए मौजूदा योजनाओं के विलय के बाद लाई गई। अतः कथन एक सही नहीं है। इस योजना का फोकस पुनर्वास, चिकित्सा सुविधाओं, शिक्षा, कौशल विकास, आर्थिक विकास आदि पर है। जान लेते हैं अनुच्छेद 39 के बारे में। सभी नागरिकों को समान रूप से जीविका के पर्याप्त साधन प्राप्त करने का अधिकार, समुदाय के बीच भौतिक संसाधनों का समान वितरण, धन और उत्पादन के साधनों को संकेंद्रित न होने देना, पुरुषों और महिलाओं के लिए समान कार्य के लिए समान वेतन, श्रमिकों और बच्चों की शक्ति एवं स्वास्थ्य की सुरक्षा और बच्चों को स्वस्थ विकास के अवसर दिए जाएं। अतः कथन 2 सही है। तो इस तरह इस प्रश्न का सही जवाब है ऑप्शन बी, केवल 2। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। 1. सुप्रीम कोर्ट ने फैसला सुनाया है कि चुनावी घोषणा पत्र कानूनी रूप से लागू करने योग्य दस्तावेज हैं। 2. एकल चरण चुनाव के मामले में निषेधात्मक अवधि यानी प्रोहिबिटरी पीरियड के दौरान घोषणा पत्र जारी नहीं किया जाएगा। उपरोक्त में से कौन सा यहाँ से कथन सही नहीं है या फिर है? केवल एक, केवल दो, दोनों एक और दो, या फिर ना तो एक और ना ही दो। इसका सही जवाब है ऑप्शन ए, केवल एक, यानी केवल दूसरा कथन सही है। कांग्रेस पार्टी के महासचिव ने हाल ही में लखनऊ में Unnati Vidhan शीर्षक से घोषणा पत्र जारी किया। इस घोषणा पत्र में पार्टी के सत्ता में आने के 10 दिनों के भीतर किसानों पर ध्यान देने के साथ साथ सभी कृषि ऋणों को माफ करने का वादा किया गया है। चुनावी घोषणा पत्र किसी राजनीतिक दल द्वारा दिए गए औपचारिक बयान है, जिसमें वे अपने उन लक्ष्यों और नीतियों को बताते हैं जिन्हें वे सत्ता में आने के बाद पूरा करने के लिए प्रतिबद्ध हों। चुनाव घोषणा पत्र कानूनी रूप से लागू करने योग्य दस्तावेज नहीं है। इसे उच्चतम न्यायालय ने 2015 में दोहराया है, इसलिए कथन एक सही नहीं है। एकल चरण के चुनाव के मामले में जनप्रतिनिधित्व अधिनियम 1951 की धारा 126 के तहत निर्धारित निषेधात्मक अवधि के दौरान घोषणा पत्र जारी नहीं किया जाएगा, इसलिए कथन 2 सही है। जनप्रतिनिधित्व अधिनियम की धारा 126 के तहत 48 घंटे की निषेधात्मक अवधि यानी प्रोहिबिटरी पीरियड निर्धारित की गई है।
तो इस तरह इस प्रश्न का सही जवाब है ऑप्शन ए, केवल एक। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। 1. अनुच्छेद 87 में भारत के राष्ट्रपति के विशेष अभिभाषण का प्रावधान किया गया है। 2. राष्ट्रपति का अभिभाषण हर साल संसद के प्रथम सत्र के आरंभ में होता है। उपरोक्त में से कौन सा यहाँ से कथन सही नहीं है या फिर है? केवल एक, केवल दो, दोनों एक और दो, या फिर ना तो एक और ना ही दो। इसका सही जवाब है ऑप्शन डी, ना तो एक और ना ही दो, यानी दोनों कथन सही हैं। अनुच्छेद 87 में राष्ट्रपति के विशेष अभिभाषण का प्रावधान है, अतः कथन एक सही है। इस अधिनियम में दो विशेष अवसरों पर राष्ट्रपति के अभिभाषण का प्रावधान है। पहला, लोकसभा के प्रत्येक आम चुनाव के बाद पहले सत्र के आरंभ में और दूसरा, प्रत्येक वर्ष के पहले सत्र के आरंभ में। अतः कथन दो भी सही है। राष्ट्रपति के अभिभाषण में सरकार की नीतिगत प्राथमिकताओं और आने वाले वर्ष की योजनाओं का अनिवार्य रूप से उल्लेख होता है। अभिभाषण सरकार के एजेंडा और दिशा का व्यापक फ्रेमवर्क प्रदान करता है। तो इस तरह इस प्रश्न का सही जवाब है ऑप्शन डी, ना तो एक और ना ही दो। अगला प्रश्न है, One Ocean Summit के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। 1. इस सम्मेलन का आयोजन फ्रांस द्वारा किया गया। 2. इसका आयोजन संयुक्त राष्ट्र और इंटरनेशनल मैरीटाइम ऑर्गेनाइजेशन के सहयोग से किया गया। उपरोक्त में से कौन सा यहाँ से कथन सही है या फिर है? केवल एक, केवल दो, दोनों एक और दो, या फिर ना तो एक और ना ही दो। इसका सही जवाब है ऑप्शन ए, केवल एक। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने आज One Ocean Summit के उच्च स्तरीय सत्र को संबोधित किया। जान लेते हैं One Ocean Summit के बारे में। इस सम्मेलन को जर्मनी, यूनाइटेड किंगडम, दक्षिण कोरिया, जापान, कनाडा सहित कई देशों के राष्ट्राध्यक्षों, शासनाध्यक्षों भी संबोधित किया। 9 से 11 फरवरी तक के लिए इस सम्मेलन का आयोजन फ्रांस के ब्रेस्ट नामक शहर में किया जा रहा है। अतः कथन एक सही है। इसका आयोजन संयुक्त राष्ट्र और विकास बैंक के सहयोग से किया गया है, इसलिए कथन दो सही नहीं है। इस शिखर सम्मेलन का मकसद स्वस्थ और समावेशी समुद्री इकोसिस्टम के संरक्षण और समर्थन की दिशा में ठोस कार्रवाई करने के लिए प्रेरित करना है। तो इस तरह इस प्रश्न का सही जवाब है ऑप्शन ए, केवल एक। अगला प्रश्न है, प्रवर्तन निदेशालय के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। 1. इसकी स्थापना 1964 में हुई थी। 2. निदेशालय आर्थिक मामलों के विभाग के प्रशासनिक नियंत्रण में है। उपरोक्त में से कौन सा यहाँ से कथन सही नहीं है या फिर है? केवल एक, केवल दो, दोनों एक और दो, या फिर ना तो एक और ना ही दो। इसका सही जवाब है ऑप्शन सी, दोनों एक और दो, यानी दोनों कथन गलत हैं।
प्रवर्तन निदेशालय ने मनी लॉन्ड्रिंग जांच के सिलसिले में पत्रकार राणा अय्यूब की 1.77 करोड़ रुपए से अधिक की बैंक जमा राशि अटैच की है। जान लेते हैं प्रवर्तन निदेशालय के बारे में। इसकी स्थापना वर्ष 1956 में हुई थी और इसका मुख्यालय नई दिल्ली में है। अतः कथन एक सही नहीं है। प्रवर्तन निदेशालय निम्न को लागू करने के लिए जिम्मेदार है। विदेशी मुद्रा प्रबंधन अधिनियम 1999 यानी FEMA और धन शोधन निवारण यानी PML अधिनियम के तहत कुछ प्रावधान। PML के तहत मामलों की जांच और अभियोजन यानी प्रोसिक्यूशन से जुड़े कार्य प्रवर्तन निदेशालय को सौंपे गए हैं। निदेशालय राजस्व विभाग के प्रशासनिक नियंत्रण में है, इसलिए कथन दो सही नहीं है। तो इस तरह इस प्रश्न का सही जवाब है ऑप्शन सी, दोनों एक और दो। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से किस सागर के साथ यूक्रेन की समुद्री सीमा लगती है? कैस्पियन सागर, काला सागर, भूमध्य सागर या फिर बाल्टिक सागर। इसका सही जवाब है ऑप्शन बी, काला सागर। यूक्रेन की स्थलीय सीमा को घेरने के साथ साथ रूस ने अब यूक्रेन से सटे काला सागर में भी अपने कई युद्धपोतों को तैनात कर दिया है। जान लेते हैं यूक्रेन के बारे में। यह यूरोप का सबसे बड़ा देश है। यह रूस के दक्षिण पश्चिमी भाग में स्थित है। कार्पेथियन और क्रीमियन पर्वत यूक्रेन में स्थित है। देसना, नीपर, निस्तर, डोनेट्स और दक्षिणी बग नदियां इस देश से होकर बहती हैं। यूक्रेन काला सागर और आजोव सागर के जल से घिरा है, अतः विकल्प भी सही है। जान लेते हैं काला सागर के बारे में। यह एशिया और यूरोप महाद्वीप के बीच स्थित है। यह पश्चिम में दक्षिण पूर्वी यूरोप में बाल्कन प्रायद्वीप से, पूर्व में काकेशस से, उत्तर में पूर्वी यूरोपियन मैदान से और दक्षिण में पश्चिमी एशिया के अनातोलिया से घिरा है। 6 देशों की सीमा काला सागर से लगती है, जिनमें उत्तर में यूक्रेन, पूर्व में रूस और जॉर्जिया, दक्षिण में तुर्की और पश्चिम में बुल्गारिया और रोमानिया शामिल हैं। काला सागर में डैन्यूब, नीपर और डॉन नदियां गिरती हैं। तो इस तरह इस प्रश्न का सही जवाब है ऑप्शन बी, काला सागर। अगला प्रश्न है, Early Harvest Agreement के संबंध में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। एक, इसके तहत दो व्यापारिक साझेदार सीमित वस्तुओं और सेवाओं पर सीमा शुल्क को काफी कम या समाप्त कर देते हैं। दो, भारत ने थाईलैंड के साथ पहला Early Harvest Agreement किया था। उपरोक्त में से कौन सा यहाँ से कथन सही है या फिर है? केवल एक, केवल दो, दोनों एक और दो, या फिर ना तो एक और ना ही दो। इसका सही जवाब है ऑप्शन सी, दोनों एक और दो, यानी दोनों कथन सही हैं।
Early harvest scheme दो देशों अथवा क्षेत्रीय व्यापारिक ब्लॉकों के बीच एक समझौता है जो एक मुक्त व्यापार समझौते के खत्म से पहले कुछ वस्तुओं पर टैरिफ से छूट प्रदान करता है। इसके तहत दो व्यापारिक साझेदार सीमित वस्तुओं और सेवाओं पर सीमा शुल्क को काफी कम या समाप्त कर देते हैं। इसलिए कथन 1 सही है। भारत ने 2003 में थाईलैंड के साथ पहला Early Harvest Agreement किया था, इसलिए कथन 2 भी सही है। तो इस तरह इस प्रश्न का सही जवाब है ऑप्शन सी, दोनों 1 और 2। अंतिम प्रश्न है, विश्व दलहन दिवस हर साल मनाया जाता है 10 फरवरी, 11 फरवरी, 12 फरवरी या फिर 13 फरवरी। इसका सही जवाब है ऑप्शन ए, 10 फरवरी। विश्व दलहन दिवस हर साल 10 फरवरी को मनाया जाता है। इस साल के इस दिवस की थीम है pulses to empower youth in achieving sustainable agri food systems, इसलिए विकल्प ए सही है। तो इस तरह इस प्रश्न का सही जवाब है ऑप्शन ए, 10 फरवरी। अब नोट कर लेते हैं आज का अभ्यास प्रश्न। दल बदल विरोधी कानून के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। 1, इसे संविधान में 42वें संवैधानिक संशोधन अधिनियम के जरिए जोड़ा गया। 2, दल बदल विरोधी कानून के लिए भारतीय निर्वाचन आयोग अंतिम निर्णायक प्राधिकरण है। उपरोक्त में से कौन सा यहाँ से कथन सही है या फिर है? केवल एक, केवल दो, दोनों 1 और 2, या फिर ना तो एक और ना ही दो। इसका उत्तर हमें कमेंट सेक्शन में ज़रूर भेजिएगा। अगले सेशन में नए प्रश्नों के साथ मिलेंगे। तब तक के लिए पढ़ते रहिए एंड स्टे सेफ।